हम्म।
और ज्योति नहीं मानी होगी। ज्योति तो पागल उसी प्रेमी के चक्कर में है, manish dubey के।
हम्म।
और कोई पति अपने पत्नी को खेत बेच के, अपना ज़मीन जायदाद बेच के उसको पढ़ाई नहीं करवाता।
जी।
और आज वो बड़ी पोस्ट पर हो गई हैं भाई, अब उनका सुनाई ज़्यादा है।
हाँ ये हम्म।
पति पत्नी रहते हुए अपने दूसरी पत्नी को घर उजाड़ दिए हैं और कई लोगों से उनका संबंध है। खानदान की बहू sdm हो गई है आज उसी और उन लोग के सामने का alok maurya उनका माता पिता सर उठा के अब चलने लायक हैं, उनका तो नाम डुबो दी।
हम्म। नमस्कार, Bharat coverage news में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, SDM jyoti maurya alokmaurya का मामला सोशल मीडिया पे काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है और यह मामला गांव-गांव तक पहुंच गया है और इसमें लोग जो है अपनी राय रख रहे हैं। आज हमसे मिली हैं pooja maurya जी, इन्हीं से हम पूछेंगे कि आखिर ये क्या सोचती हैं, jyoti maurya और alokmaurya के प्रकरण के बारे में क्या जानती हैं, कितना समझती हैं, किसकी गलती है। आपका स्वागत है पहले हमारे चैनल पे।
तो प्रणाम जितने दर्शक हमें देख रहे हैं। और jyoti maurya के बारे में भैया हम क्या कहेंगे, मैं भी एक औरत हूँ लेकिन मैं अपने पति को परमेश्वर मानती हूँ।
हम्म, हम्म,
हाँ, जो मेरा पति कहते हैं मैं वही करती हूँ।
अच्छा, नहीं नहीं, jyoti maurya गलत है कि सही है?
हाँ, देखिए भैया, हम ये नहीं कहेंगे कि jyoti maurya गलत हैं या आलोक गलत हैं।
हम्म, हम्म,
और कहीं तो हम जिसे अपने दिमाग से सोचते हैं तो ज़्यादा करके हम आलोक को गलत मानते हैं।
अच्छा, कैसे?
हाँ, इसलिए मानते हैं आ, जैसे अब वो सफाई करने में मतलब थे ना, वो भी काम कर रहे थे और पत्नी का मतलब शौक था मैं पढ़ाई करूं, sdm बनूंगी, मतलब जो भी सोच रहा होगा उनका, तो उनका सोच था।
हम्म, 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 हम्म,
तो पति को भी सोचना चाहिए, जब हमारी पत्नी sdm हो गई है तो हम क्यों ना अपना सफाई करनी नौकरी छोड़ देते।
हम्म, अच्छा,
हाँ, तो छोड़ देते या तो फिर अपने पत्नी के साथ टाइम देते, पत्नी के साथ रहते। और जब पति पत्नी अलग ही हो गए हैं, मतलब पत्नी कहीं नौकरी कर रही, पति कहीं कर रहा है, तो हर पत्नी होती है भैया किसी के साथ अब उनका लगाव हो गया है तो अब क्या कहेंगे, अब उनका उछाला जा रहा है।
नहीं नहीं, झगड़ा किस लिए हुआ?
अब
नौकरी करने को लिए हुआ नहीं क्या?
नहीं तो झगड़ा इसी पे हुआ है ना, जो बीच में आए हैं manish dubey, मतलब सब कारण तो वही है manish dubey ना।
लोग नौकरी कर रहे थे इसलिए झगड़ा हुआ? हाँ, manish dubey, हाँ, हाँ,
तो अब manish dubey के मतलब जितना चर्चित jyoti maurya इस समय है, alokmaurya हैं, तो manish dubey को क्यों नहीं इतना चर्चित किया जा रहा है?
हाँ, हाँ,
मतलब इधर से हैं लेकिन उनके तरफ से कोई वीडियो नहीं आ रहा है।
हाँ, वीडियो नहीं देखे ना, हाँ, manish dubey का वीडियो क्यों नहीं आ रहा है ना?
हम तो अभी न्यूज़ का कोई वीडियो नहीं देखे हैं, क्यों नहीं आ रहा है? हाँ।
manish dubey मीडिया से बचने के लिए भाग रहे हैं, manish dubey मिल नहीं रहे हैं, तो वो जब मिलेंगे तो मीडिया वाले उनसे बात करेंगे।
हाँ,
अभी आप वीडियो एक आध देखे होंगे जिसमें वो सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं, लेकिन हाँ, ज्योति भी नहीं दे रही ना।
नहीं दे रहे हैं और ज्योति भी नहीं दे रही है। नहीं, मैं उसका न्यूज़ देखी हूँ, ज्योति ने यही बोली है कि मुझे जो कहना होगा मैं कोर्ट में कहूँगी।
हम्म। अच्छा, ये बताइए, कोई पति आ, आपको एक स्तर से उठाता है 2010 में शादी होती है पढ़ाता है उसके बाद आप तैयारी करती हैं फिर SDM बन जाती हैं तो आप उसको छोड़ देंगे?
हम्म। जी। नहीं नहीं छोड़ेंगे तो नहीं भैया। जैसे नहीं ये इतने यहाँ तक जितने मतलब अब मैं पर्सनली बात कर रही हूँ मैं उनका बहन के समान लग रही हूँ तभी आज मैं मीडिया के सामने आकर उनके बारे में बोल रही हूँ।
वो ज्योति ने छोड़ दिया तो क्या गलत की कि नहीं? हम्म हम्म
तो जैसे कि अब वो alok maurya जो हैं उनका पर्सनली बात होगा। यहाँ मैं मानती हूँ ज्योति गलत है जो इतना बड़ा धोखा दी पति को।
हम्म
पति को धोखा दी, साथ में सास ससुर हैं उनके घर के, देखिए मतलब मीडिया पे आए हैं alok maurya के घर के बुजुर्ग लोग हैं, उनके दादा दादी हैं, वो लोग भी बोल रहे हैं कि ज्योति को पढ़ाने के लिए बहुत कुछ हम लोग कर दिए, कर्जा भी लिए थे।
हम्म हाँ हम्म जी।
तो ज्योति एक पत्नी थी लेकिन पत्नी धर्म नहीं निभा पाई और उनको ऐसा करना नहीं चाहिए था। और फिर जब उनको ऐसा करना चाहिए था तो मतलब करना चाहती तो पहले कर देती।
हम्म हम्म
दो बेटी भी थी उसके पास, बेटी की भी माया नहीं, वो परिवार से दूर गई, उसका पति का भी माया हट गया और बेटी की भी माया हट गया। तो ऐसा नहीं करना चाहिए था ज्योति को। ज्योति अगर हमारा वीडियो देखेगी, मैं यही कहना चाहूँगी, अभी भी पति है उन अपना मतलब घर बसाना चाहती हैं, माफ़ी मांगें और उनसे हाथ जोड़ के कहें कि भैया हम आलोक आप ही के साथ रहेंगे, अपने पति के साथ रहेंगे, क्योंकि पति परमेश्वर होते हैं। और अगर वो ऐसा नहीं करेंगी तो जिस प्रेमी के लिए वो अपना सब कुछ छोड़ दी, आज वही प्रेमी उनको कितना बड़ा झूठ में फंसाया था। सोचिए, पहले इंटरव्यू में हमेशा देख रहे हैं, मीडिया के सामने आ रहा है कि उसका अफेयर एक औरत से नहीं कई औरत से है संबंध उनका, manish dubey का है।
manish dubey का। हम्म
और ये भी मीडिया पे मैं देखी हूँ कि जो alok maurya हैं और उनकी manish dubey की पत्नी जो है वो खुद उनसे आलोक से कही है कि भैया इन मतलब शुरू में जब मामला था तो वो बोली है कि भैया इन दोनों को अलग कर दीजिए, समझा लीजिए।
हम्म हम्म हम्म
तो आलोक ये भी कहे हैं कि मतलब ठीक है बहन, मैं तुमको अपना बहन मानता हूँ, ये मामला मैं सुलझा दूंगा।
हम्म हम्म
तो जब alok maurya ने अपने परिवार में भाई किसी का बात हो, पति पत्नी का जब झगड़ा होता है तो लोग पहले अपने घर में ही समझौता करते हैं।
जी जी हम्म
तो जब समझौता किए होंगे और ज्योति नहीं मानी होगी, ज्योति तो पागल उसी प्रेमी के चक्कर में है, manish dubey के।
हम्म हम्म
तो जब नहीं मानी होगी, जब पानी सर से ऊपर गया, तब आलोक भाई जब एक पति है, जब उसको घुटन होगी तो जब इतना कहा है उसका देखो कितना आंसू बह रहा है, तब वो बात चारों ओर ही मतलब अपना शेयर किया, व्हाट्सएप पर से लेकर मीडिया के सामने से मतलब कोर्ट से लेकर, और उसको धमकी भी दी तुमको मरवा देंगे और तुम्हारा कोई सुनवाई नहीं होगा।
हम्म हम्म। एक्चुअली में क्या है वो SDM है तो पावरफुल है।
हाँ, SDM है।
अब जब वो थाने का चक्कर लगाता था तो उसकी सुनवाई नहीं होती थी तो उसके पास एक केवल माध्यम था सोशल मीडिया इसलिए उनको सोशल मीडिया पाना पड़ा।
जी जी, सोशल मीडिया पे आना हुआ और कोई गलत भी नहीं किए हैं ना आलोक, मतलब इसमें मानती हूँ कोई गलत नहीं किए हैं।
हम्म।
अगर उनकी पत्नी है, अपने पत्नी को बचाने के लिए भाई वो कुछ भी इंसान कर सकता है, क्योंकि पत्नी है, सब करेगा।
जी कोई कौन नहीं करेगा? हम्म हम्म
अगर मैं ही हूँ, अगर एक यूट्यूब पे चैनल बना के सब कुछ वीडियो डाल रही हूँ, अगर आज मैं अपने पति को इतना भरोसा दी हूँ कि मैं आगे बढ़ जाऊँगी, आपके साथ ही रहूँगी, क्या पता अब भाई मेरे दिल में कपट रहेगा, मैं बाद में इनको धोखा दूँगी तो इंसान को तो दिल में घुटन तो होगी ना, अपना बात सबके सामने शेयर करेगा।
हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
तो jyoti maurya ने ये बहुत गलत की है, और क्योंकि आज वो jyoti maurya जहाँ से मतलब मेरा दिल कह रहा है कि वो बहुत पछता रही होगी।
हम्म हम्म हम्म।
क्यों पछता रही होगी कि जिसके ऊपर इतना भरोसा की और जिसके लिए अपना सब कुछ छोड़ दी कि दो बेटी और पति और सास ससुर सबको छोड़ दी, आ, सबका तो मुँह में करखा लगा दी है।
जी। हम्म
तो और जिस प्रेमी के लिए मर रही थी वही प्रेमी चार चार औरत से अफेयर चल रहा है और उसकी पत्नी है, उसके भी बच्चे हैं,
जब पति के साथ संतुष्ट नहीं रह पाई ये कहा जाए तो यदि उनके साथ कैसे इतना संतुष्ट रह लेंगी?
कतई नहीं रह पाएगी।
हम्म दस साल पंद्रह साल।
जिसके पास चार पांच पांच पत्नी है, एक पत्नी है, बच्चा है और अफेयर भी चल रहा है, कई पत्नी को ऐसे इस्तेमाल करता है, तो कैसे उससे असंतुष्ट रह पाएगी? आज तो उसको घुटन हो रहा होगा। अब ज्योति खुल के या बोले या ना बोले, लेकिन अंदर तो उनको पछतावा बहुत होगा।
अच्छा ये क, दो दो परिवार टूट रहे हैं माना जाए तो दो परिवार
तो रहे हाँ, टूट रहे हैं, लेकिन ये भी सुन रहे हैं कि ज्योति के परिवार वाले ज्योति के सपोर्ट में हैं, मतलब उनके मायके वाले उन्हीं के सपोर्ट में हैं, क्योंकि आ, मैं मीडिया के सामने देखी हूँ, उनके पिताजी बोले हैं कि मेरे बेटी को झूठ बोल के शादी किया गया था।
उनके मम्मी पापा। हम्म हम्म।
वो
अच्छा अच्छा आपको ये लगता है किसी की शादी होगी और शादी के 2010 में शादी होती है 2015-16 में आप sdm बनती हैं तब तक आपको जानकारी नहीं हो पाई कि वो ग्राम पंचायत अधिकारी है कि सफाई कर्मी है?
जी। अरे भैया कैसे नहीं होगा, दो दो दिन में नहीं, पति के जब पत्नी, और वो भी बोल रही थी कि मैं खुश हूँ इनके साथ ना, सफाई कर्मी थे, मीडिया पे बोली है ज्योति कि मैं खुश थी, कुछ भी हो मैं इनके साथ खुश थी।
एक दिन में दो दिन में। हाँ। हाँ बोली बोली है कि श्रेय देती हूँ हाँ। हाँ।
और जब मतलब ये सब पता था और फिर दहे दहेज के आरोप लगा दी, तो अगर ऐसा होता तो मतलब पहले से ही आरोप दहेज के होता तो ज्योति पहले से ही ऐसा की होती, कुछ मतलब आवाज़ उठाई होती तो उसको दो बच्चे नहीं होते, और दो बच्चे नहीं होते और कोई पति अपने पत्नी को खेत बेच के अपना ज़मीन जायदाद बेच के उसको पढ़ाई नहीं करवाता।
जी। जी।
और आज वो बड़ी पोस्ट पर हो गई हैं भाई, अब उनका सुनाई ज़्यादा है।
हाँ ये हम्म हम्म
और आलोक का अब देखो क्या राय अपना देती हैं, क्या रखती हैं।
हम्म।
लेकिन मैं ये भी कहूँगी कि ज्योति को मन में भी कुछ बात ऐसा कि जाने होगा, क्योंकि मैं उनकी पड़ोसन तो हूँ नहीं कि हकीकत बताऊँगी, जो मीडिया के सामने आ रहा है मैं वही बता सकती हूँ कि ज्योति के भी आलोक के माध्यम से ज्योति को भी कुछ अंदर बातें हों जो हम लोग को पता नहीं है।
क्या? हम्म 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 हम्म। लेकिन मीडिया के सामने तो नहीं आ रहे हैं कैसे जानेंगे लोग?
नहीं, नहीं आ रहे हैं ना, लेकिन जैसे मतलब मुझे इस चीज़ से पता हो रहा है कि ज्योति कोई भी देखते हैं उससे बात करता हूँ तो सीधा बोलती है कि आ, मतलब एक कौन था पत, आ, कोई मीडिया वाला उनसे बात कर रहा था कि आलोक ने आपको पढ़ाया तो ज्योति ने जवाब दी कि ऐसा है कि जब मैं पैदा हुई थी एलकेजी में पढ़ रही थी ना तभी से मुझे आलोक पढ़ाई करा रहा है।
पैदा। हाँ मतलब वो हाँ इस तरह बोल रही हैं।
हाँ जी। इस तरह से मतलब ज्योति ने जवाब दी है कि जब मैं पैदा हुई थी एलकेजी में थी तभी से मुझे आलोक ने पढ़ाई किया कराया है।
अहंग में बोल रही हैं। हाँ। तो ऐसा बोलना चाहिए?
ऐसा बोलना चाहिए नहीं बोलना चाहिए उसको।
क्योंकि हर पत्नी को हर सफल पत्नी के हाथ पति का हाथ होता है और हर पति सफल पति के पीछे जो है एक पत्नी का हाथ होता है।
जी। जिस पति को धोखा दी है ये jyoti maurya जी तो उसी पति के वजह से आज ये बड़ी पोस्ट पे बैठी हैं जो बोल रही हैं कि मुझे एलकेजी से ही alok maurya ने पढ़ाया है।
हाँ। हम्म। जी।
तो ऐसा भी उनको नहीं बोलना चाहिए। अगर गलती की है तो उनको अपने गलती पे पछतावा होना चाहिए। लेकिन उनको ऐसा लग रहा है कोई पछतावा है नहीं क्योंकि हंस के मीडिया पे बोली हैं ये बात कि मुझे एलकेजी से पढ़ाई कराए हैं alok maurya.
हम्म। यानी कटाक्ष कर रही हैं उनके।
तो कटाक्ष कर रही हैं और ये भी बोल रही हैं कि कोई ये नया बात थोड़ी ना है कि मैं उनको डिवोर्स दे रही हूँ।
अच्छा।
हाँ कि ये बात क्यों बोल रही हैं कि मतलब नई बात भाई वो बड़े पोस्ट पे हैं उनका ज़्यादा लोग वायरल कर दिए हैं और जहाँ देखो वहीं चर्चित हैं jyoti maurya alok maurya वहीं चर्चित हैं।
हम्म। हम्म।
और manish dubey को तो सज़ा कड़ी से कड़ी मिलना चाहिए क्योंकि एक पति पत्नी रहते हुए अपने दूसरी पत्नी को घर उजाड़ दिए हैं और कई लोगों से उनका संबंध है। उनको तो सज़ा मिलनी चाहिए और मैं तो यही कहूँगी अगर ज्योति अब भी से सोचना चाहे तो अपना घर बसा सकती है, हो सकता है। वैसे तो कोई पति माफ़ नहीं करेगा, फिर भी ये हो सकता है जो पति अपने पत्नी के लिए इतना कुछ किया और पढ़ाई करवाया, उन्हें इतने बड़े पद पे बैठा दिया है, हो सकता है भाई माफ़ कर दें।
हाँ। हम्म, भाई दिल बड़ा हो कर
दिल बड़ा होगा तो माफ़ कर देंगे।
क्योंकि परेशान तो ऐसे ही है या लोग।
बहुत परेशान है और ये भी नहीं कि उसका पति उसके जोड़ का नहीं है, उसके चल, साथ चलने लायक नहीं है।
हाँ।
पति भी आप लोग देख रहे हैं कितना जोड़ वहाँ नहीं है नौकरी में।
जोड़ केवल वहाँ नहीं है जोड़ वहाँ नहीं है नौकरी में।
और शायद इसीलिए वो jyoti maurya ने ऐसा सोची होंगी कि हम लोग रहेंगे साथ में, दोनों रहेंगे, यहीं अपना ड्यूटी करेंगे।
हम्म।
और लेकिन ऐसा गलत मतलब हर पति का दिल डर गया है कि कैसे मैं अपनी पत्नी को पढ़ाऊँ।
जी।
मीडिया पे देख रही हूँ कितने पति ने अपने पत्नी को prayagraj से नौकरी था कोचिंग करवाते थे, पढ़ाई करवाते थे, सबको मना करके घर वापस बुला रहे हैं, चलो भैया गोबर दुआर करो, चूल्हा चौका करो।
हम्म।
और मैं तो यही कहूँगी हर पति अगर नौकरी कर रहा है अभी से आँख खुल जाए अपने पत्नी को पढ़ाने की या कुछ भी है, अगर वो खुद अपना घर गृहस्थी चला सकता है, पढ़ाने की क्या ज़रूरत है, अपना करे।
सही बात।
और क्या भरोसा किसके दिल में क्या है, क्या बैठा है, कौन सा कपट कब किसके साथ छल कर देगी, क्या भरोसा है।
यानी जो अपनी पत्नी को पढ़ा रहे हैं उनको भी अब अपनी पत्नी पर निगाह रखना होगा।
हाँ रखना होगा। और कितनी औरतें की ज़िंदगी तो बर्बाद हो रही है ना, अब कितनी लोग का अब
हम्म। अच्छा जब किसी के चक्कर में आएंगी तो जो शादीशुदा होगा उसकी पत्नी को भी यही दिक्कत आएगी।
दिक्कत आएगी, आ रहा है, आएगा क्या, आ रहा है ना।
आ गया।
अब कितनी लोग देख नहीं रहे हो जाके कोर्ट में रो रही हैं भैया कि हमारे पति ऐसे कर रहे हैं, कह रहे हैं नहीं पढ़ना है, चलो घर पे चूल्हा चौका करो।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो jyoti maurya ने बहुत बुरा असर डाली है उन्हीं के ऊपर नहीं। और नौ साल की बेटी है वो लोग आजकल के बच्चे बहुत जानकार होते हैं, उन लोग पे भी असर पड़ेगा।
हाँ हाँ। क्या असर पड़ेगा? हाँ।
हाँ तो ये गलत बहुत की हैं भाई, हम क्या कह सकते हैं अब।
अच्छा पति पत्नी और वो इन तीनों जो मामला चल रहा है तीन किरदार हैं उसमें सबसे बड़ा खलनायक आपको कौन नजर आता है?
हाँ। manish dubey आ रहा है और jyoti maurya आ रहे हैं, ये नहीं दोनों। और सब, और जो alok maurya हैं भैया, तो इनका तो बेचारों का कोई गलती नहीं था। जो इंसान अपना बताओ घर गृहस्थी छोड़ के, वो भी तो छोट छोट जब बच्ची होंगी, जब उसकी बेटी थी तभी से तो नौकरी ज्वाइंट की हैं, तो वही तो घर संभालता होगा, अपने बच्चों का ध्यान रख रहा होगा।
हम्म हम्म।
तो आज बताओ वो क्यों इतना कष्ट उठाया? यही उस समय सोचा होगा कि मेरी पत्नी पढ़े लिखेगी, डीएम बन जाएगी। और जब बनी होंगी तो उनके परिवार में और उनके गांव में रिश्तेदारी में कितना खुशी मिला होगा कि किसी गांव के किसी खानदान की बहू sdm हो गई है।
हाँ। हम्म हम्म।
आज उसी और उन लोग के सामने का alok maurya, उनका माता पिता सर उठा के अब चलने लायक हैं, उनका तो नाम डुबो दी। तो लेकिन भैया कोई भी पत्नी हो, देखिए jyoti maurya गलती कर दी हैं, लेकिन आप सब ऐसा मत करना पति के साथ। अगर करेंगी तो यही है, jyoti maurya जो कांड की होंगी, सोची नहीं होंगी कि मैं इतना चर्चित हो जाऊंगी, मेरा बात इतना वायरल हो जाएगा। व्हाट्सअप चैट भी उनका कितना वायरल हो रहा है। तो ये सब अच्छी बात नहीं है। घर की महिला हो और जहाँ चलो किसी भी ऊंचे पोस्ट पे चली जाओ, लेकिन परिवार लेके चलो, मेरा यही कहना है दर्शक लोग से।
देखिए हमारे साथ है pooja maurya जी जुटी थी जो कहीं न कहीं jyoti maurya के कोई बहन के समान है। उन्होंने अपना बेबाकी से उत्तर दिया। उन्होंने साफ कहा कि इसमें jyoti maurya की गलती है और सबसे बड़ा खलनायक जो है manish dubey आते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय Bharat.